लोकसभा चुनाव 2024 के रण में पहले चरण का मतदान शुक्रवार को शांतिपूर्वक संपन्न हो चुका है। Rajasthan में भी पहले चरण में 12 लोकसभा सीटों पर मतदान हुआ। मतदान के बाद कड़ी सुरक्षा के बीच ईवीएम को जिला मुख्यालय पर ईवीएम संग्रहण केंद्रों पर रखा गया है। राजधानी जयपुर में भी जयपुर और जयपुर ग्रामीण लोकसभा सीट पर हुए मतदान के बाद ईवीएम को कड़ी सुरक्षा के बीच Rajasthan कॉलेज और कॉमर्स कॉलेज में रखा गया है।
पे पहली बार हमने इस बार एक इलेक्शन का जो डिप्लॉयमेंट कर रहे हैं उसमें एक व्यवस्था करी है कि सामान्यतः हमारा पूरी पुलिस फोर्स मतदान के दिवस अर्ली इन द मॉर्निंग से लेके मतदान समाप्त होने तक लगी रहती है और वो काफ़ी एक तरह से मतदान समाप्त होने के बाद में जो पोलिंग पार्टी ईवीएम लेके आती है वो भी कोशिश करती है कि हम जल्दी से जल्दी फ्री होके अपने घर जाएं और एक अव्यवस्था टाइप हो जाती है। तो हमने एक स्पेशल डेडिकेटेड फोर्स जो ईवीएम को सिक्योर रखे और ईवीएम कलेक्शन का टाइम जब मतदान के बाद में हो उसके दिन व्यवस्था बना के रखे, उसके लिए हमने एडिशनल ऑफिसर्स दिए हैं और एडिशनल फोर्स का प्रोविजन किया है।
Rajasthan के निर्वाचन अधिकारी मुख्य प्रवीण गुप्ता ने प्रदेश में दूसरे चरण में मतदान वाले लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों से संबंधित जिला निर्वाचन अधिकारियों, पुलिस अधीक्षकों को अपने क्षेत्र में मतदान से बहत्तर घंटे पूर्व की एसओपी की अनुपालना करवाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दूसरे चरण के तेरह लोकसभा क्षेत्रों में मतदान दिवस के संबंध में अब तक की गई तैयारियों की समीक्षा करते हुए निर्देश दिए कि निर्वाचन आयोग निर्धारित नियमों की अनुपालना करवाने के लिए एफएसटी और एसएसटी का सहयोग ले। उन्होंने क्रिटिकल मतदान केंद्रों पर सुरक्षा को लेकर के वेबकास्टिंग के लिए कुल मतदान केंद्रों की संख्या के 50 प्रतिशत से अधिक के बराबर कैमरे लगाने की अनुमति दी। Rajasthan के निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने प्रदेश में दूसरे चरण में मतदान वाले लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों से संबंधित जिला निर्वाचन अधिकारियों, पुलिस अधीक्षकों को अपने क्षेत्र में मतदान से बहत्तर घंटे पूर्व एसओपी की पालना करवाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दूसरे चरण के तेरह लोकसभा क्षेत्रों में मतदान दिवस के संबंध में अब तक की गई तैयारियों की समीक्षा करते हुए ये निर्देश दिए कि निर्वाचन आयोग निर्धारित नियमों की अनुपालना करवाने के लिए एफएसटी और एसएसटी का सहयोग ले। उन्होंने क्रिटिकल मतदान केंद्रों पर सुरक्षा को लेकर के वेबकास्टिंग के लिए कुल मतदान केंद्रों की संख्या के 50 प्रतिशत से अधिक के बराबर कैमरे लगाने की अनुमति दी।